अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं Aqsa Mansoor और आज मैं आप सबके लिए इतना दिलचस्प टॉपिक लेकर आई हूं जो आप सब सुनकर काफ़ी हैरान रह जाएंगे। Artificial Rain और Cloud Seeding. हम ये बात जानते हैं कि टेक्नोलॉजी ने इतनी तरक्की कर ली है कि इंसान ने जैसे चांद पर जाना मुमकिन बना लिया है, तो मसनूई बारिश बनाना भी इंसान के लिए कोई मुश्किल बात नहीं। जैसे कुदरती तौर पर बारिश बरसती है, इसी तरह इंसान खुद कैसे बारिश बरसा सकता है। आइए ये समझने से पहले ये जान लेते हैं कि कुदरती बारिश कैसे बरसती है। इसकी वजह है सूरज। सूरज समुद्र की सतह के पानी को काफ़ी गर्म कर देते हैं, जिसकी वजह से वो पानी हबाब बनकर उड़ने लगता है, जिन्हें हम वाटर वेपर्स कहते हैं। फिर हवा इन वाटर वेपर्स को आसमान में ले जाती है, जहाँ पर ठंडी हवा होने की सूरत में ये दोबारा से वाटर वेपर्स पानी में तब्दील हो जाते हैं और ये पानी के ड्रॉपलेट्स आपस में कंबाइन होकर एक बादल की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। वैसे तो ये वाटर ड्रॉपलेट्स एक दूसरे के साथ मिलकर एक बड़ा वाटर ड्रॉपलेट्स नहीं बनाते हैं, लेकिन ये एक वाटर ड्रॉपलेट दूसरे smoke particles, dust particles, meteoric debris के साथ मिलकर बहुत बड़ा वाटर ड्रॉपलेट्स बना देते हैं। अब इस वाटर ड्रॉपलेट्स का वज़न इंतहाई ज़्यादा हो जाता है और ग्रेविटी की वजह से ये ज़मीन पर बारिश बनकर बरसना शुरू हो जाते हैं, जिसे हम रेन कहते हैं। देखते हैं कि Cloud Seeding क्या होती है और कैसे Cloud Seeding के ज़रिए Artificial Rain बनाई जाती है। सिल्वर आयोडाइड, जो कि रॉकेट्स और एरोप्लेन्स के ज़रिए एक टारगेटेड क्लाउड पर स्प्रे किया जाता है, जिसकी वजह से क्लाउड में मौजूद छोटे-छोटे वाटर ड्रॉपलेट्स एक दूसरे के साथ कंबाइन होने पर मजबूर हो जाते हैं और जब ये वाटर ड्रॉपलेट्स एक दूसरे के साथ कंबाइन होते हैं तो ये एक बहुत बड़ा वाटर ड्रॉपलेट्स बना देते हैं और उसका वज़न बहुत ज़्यादा होता है कि वो हवा में नहीं रह सकता और ग्रेविटी की वजह से वो बारिश बनकर बरसना शुरू कर देता है। और इस रेन को हम सिर्फ रेन नहीं बल्कि Artificial Rain का नाम देते हैं। सिल्वर आयोडाइड के अलावा भी Cloud Seeding के और भी कई तरीके हैं, जैसे सॉल्ट फ्लेयर्स, जिसमें हम पोटेशियम क्लोराइड या सोडियम क्लोराइड को एक टारगेटेड क्लाउड पर स्प्रे करते हैं और स्प्रे करने की वजह से छोटे-छोटे वाटर ड्रॉपलेट्स कंबाइन होकर एक बड़ा वाटर ड्रॉपलेट्स बना देते हैं और फिर इसी तरह Artificial Rain बनाते हैं।
अब देखते हैं कि दुबई कैसे Artificial Rain बना रहा है। दुबई, जिसे ऐशो आराम का दूसरा नाम माना जाता है, लेकिन क्या आपको मालूम है कि दुबई पानी पीने के लिए एक एक कतरा कितनी मुश्किलों से इकट्ठा करता है? दरअसल दुबई में बारिश साल में सिर्फ दस बार होती है, जिसकी वजह से वहाँ पर कोई रिवर फ्लो नहीं करता। वैसे तो दुबई में बहुत पानी मौजूद है, लेकिन ये पानी सॉल्टी होने की वजह से पिया नहीं जा सकता। इसीलिए पानी को पीने के काबिल बनाने के लिए जाइंट रिवर ऑस्मोसिस प्लांट के थ्रू फ़िल्टर किया जाता है और एक हज़ार लीटर पानी फ़िल्टर करने के लिए तकरीबन फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का ख़र्चा आता है। यही वजह है कि दुबई Cloud Seeding के ज़रिए Artificial Rain बना रहा है और Artificial Rain से जो पानी आता है वही पीने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और इसमें महज सेवेंटी फाइव रुपीज़ का खर्चा आता है। दुबई ने हजर के पहाड़ों के बीच में एक डैम बनवाया है और इस डैम के बिल्कुल ऊपर Cloud Seeding करवाई जाती है। Cloud Seeding से जो Artificial Rain बनती है उसका सारा पानी पहाड़ों से स्लाइड करके इस डैम में आकर इकट्ठा हो जाता है, जिसको बाद में पीने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बात तो आप सब जानते हैं कि दिन ब दिन टेम्परेचर बढ़ रहा है। इसकी वजह से टेम्परेचर को मेंटेन रखने के लिए भी दुबई Cloud Seeding करवाता है ताकि वहाँ पर मौसम ठंडा रहे। आज के लिए बस इतना ही। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको काफ़ी दिलचस्प लगी होगी और आपने इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखा भी होगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।